स्वागत है नया इंडिया टीवी के आज प्रोग्राम के पार्ट दो में इसमें परदे के पीछे की बातों राजनिती को बताने वाली गपशप है तो हल्ला प्राप्त मुद्दे का मसले का खुलासा भी सो सुने और पाएं बेबाक बेधड़क जानकरी वे सोचें कि क्या सही है और क्या गलत पहले सुने आज की गपशप समर्थन करना मुश्किल होगा घृड़ द्वारा हट्या आदी मुद्दों को लेकर ये पार्टियां भी फिर से विश्वास प्रस्ताव पेश करें वैसे चंदबावू नाइडू को ममताव एनर्जी और नवीन पतनायक से भी हला कि जानकार सुत्रों का कहना है कि पतनायक की पार्टियां बीजू जन्ता दल अविश्वास प्रस्ताव का समर्थन नहीं क्योंकि इससे ओडिशा के चुनाव में भाजपा को सहनगोती हो सकती ममता की पार्टि क्या करेगी यह दूसरे हपते में हित्ताय हो पाएगा क्योंकि पहले हपते के तीन कामकाजी दिन में त्रनमुल के संसट की क्योंकि हिस्षा नहीं लेंगे जानकार सुत्रों का कहना है कि भाज़पा को अंदाजा हो गया है कि अपना उम्मिद्वार उतारा रहादा आसानी से गुल बंद होगी दूसरी और अगर उसने किस भूनी है और सरकार के पास कई सारे विधाई काम भी है विपक्ष की अलग सरकार को घेरनी की रणीती है बताया जा रहा है कि अकाली दल के नेता नरेश्ट गुजराल राजसभा के नय उपसभार बन सकते हैं विभाजपा की सब्रानी सहयोगी पार्टियों में से एक अकाली दल्मसद है पहले कहा जा रहा था कि भाजपा शिवसेना को या पत दे सकती है पर वचानक नरेश्ट गुजराल के चर्चा और कहा जा रहा है कि ममताब एनरजी ने भी उन पर सकरात्मक प्रतिक्रिया है कि अगर भाजपा ने किसी सहयोगी पार्टी को मिद्वार बनाया तो उसका जीतना असान होगा उसके अन्ना डीमक टी आरेस तर कॉंग्रेसाधी का समर्थन मिल जाएगा जुथरी भाजपा की तरह उतारने की जित जोड़ और किसी सहयोगी पार्टी मिद्वार बननाने पर भाजपाक की तरह कॉंग्रेस के उमिद्वार पर विचार कर रही है। उसे भी लग रहा है कि सहयोगी पार्टी का उमिद्वार भाजपाक या उसकी सहयोगी पार्टी के उमिद्वार आ सकता है। इस लिहाद से त्रियनमूल कॉंग्रिस पार्टी के उमिद्वार पर विचार चल रहा है। मंतब एनर्जी की पार्टी त्रियनमूल कॉंग्रिस के निता सुखेंदी शेखर रॉय के नाम की सबसे चर्चा है। बताया जा रहा है कि सुमवार को गुलावी आजाद के संसत्भवन के आफिस हुई विपक्षी पार्टियों के नेताओं की बैठक में इस बैठक में इस बैठक में वे ही शामिल हुए थे नसीपी के मामले में मुश्किल लिया है कि उसके चार ही सांस राज्यसभवा में जिनमें एक शरत पवार और पवार और विपक्षी पार्टिया राजी नहीं हुए हाल फिलाल की सुर्खियों में बहस में जिस बात ने आपके जहन में पेठ बनाई है उसका भला क्या मतलब है और क्या है उसका और चोर सो क्यों ने अब जाना जाए आज का खुलासा प्रुधान मंतरी नरेंद्र मोदी महिला सशक्तिकरण की अवाज उठा रहे हैं तो राहूल गांधी भी पीछे नहीं है देश के वामपंधी पार्टियां तो हमेशा महिला सशक्तिकरण की पक्षदर रही है श्रेत्रे पार्टियों में जरूर कुछ विरोध रहा है पर अ नहीं न कहीं तो गड़बढ है किसी न किसी की मंशा में तो खोट है आज राहुल गांदी ने प्रधान मंत्री नरेंडर मोदी को चिठी लेकर महिला रक्षवड पर बिना शर्थ समर्थन देने का वादा किया है तो ऐसे ही पहले जब कॉंग्रेस की नेत्रित्वारी सरकार थ आं था तो संसतका साजा सत्र बुलाकरु उसे पास करा लिया गया था तो क्या कॉंग्रेस की पिचली या भाजपर्क की मुर्जुदा सरकार ऐसा करके महिला रक्षवड बिल पास नहीं करा सकते क्यों इस बिल के लिए आम सहमती का नाटक किया जा रहा है बिना आम सहमती के तो पोटा से लेकर GST तक अनिक बिल पास हुए है महिला सरशक्ती करण के देशाओं में महिला आरक्षण को सबसे बड़ा कदम माना जाता है संसद और राजयों के विदान सभाओं में महिलाओं को 33 फीजदी आरक्षण देने का विद्या करीब 20 साल से चर्चा में है इसके बाद कई राजयों में इस थाने निकायों में महिलाओं को 50 फीजदी आरक्षण मिल गया शुरवाती गड़ बड़ियों के बाद अवस्थाने निकायों में चुनी गई महिलाओं अपने पतियों या परिवाल के पुर्षों के चाया से बाहर निकलने लगी है और स्वतंत्र रूप से अच्छा काम करने लगी है पर संसद और विधान सभा में उनको 33 फीजदी आरक्षण देने के लायक अभी तक नहीं समझा गया राज़त, जद्यू और सपा के संसदों की संख्या कभी बीदिनी नहीं रही कि वो संसद की कारवाही को अपने हिस्सा आप से चला सके प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी ने उत्तरपदेश की अपनी सभा में कॉंग्रस पर हम्ला करते हैं व्यक्रा कि कॉंग्रस मुस्लिम मर्दों की पार्टी है और मुस्लिम महिलाओं की परवाह नहीं करती इसके जवाब में राहूल गांधी ने महिला आरक्षवर बिलपास कराने की चुनोती प्रधान मंत्री मोधी को दी जवाब में केंद्रिक कानून मंत्री रवशंकर प्रसाद ने सौधिवाजी करते विका की कॉंग्रिस तीन तला को अपराद बनाने वाले कानून का समर्थन दे तो सरकार महिला आरक्षवर बिलपास करा देगी भाजपा मुस्लिम समाज में प्रचलिक भववा और निकाहलाला के मसले पर भी कॉंग्रिस से समर्थन मांग रही है कॉंग्रिस ने सौधिवाजी का विरोथ किया है पर यह साफ हो गया है कि दोनों पार्टियों के लिए महिला से शक्तिकरण सिर्फ कहने की बात है उनका वास्तविक सरुकार नहीं है अगर वास्तविक सरुकार होता तो पार्टिया आपने इस तर पर इसके लिए प्रयास कर भाजपा के संसद्य बोर्ड में भी सिर्फ एक महिला है और महा सचीवां में भी सिर्फ एक महिला को जगह मिली है सवाल है कि जब पार्टिया अपने संग्ठन और सरकार में महिलाओं को जगह नहीं दे रही है तो उनसे आलगशोड़ देने की उमीद कैसे की जा सकती है कुल मिलाकर देश की सारी पार्टियां सिर्फ महिला सरशक्ते करण की बातें करती हैं वास्तों में महिलाओं को सरशक्त बनाने का उनका इरादा नहीं होता दुर्भागी की बाती है कि पार्टियों में जितनी महिलाएं नेता हैं वो भी खुद को अपने नेतर्तु से अनुक्रहित हुआ मानती है। उनको लगता है कि उन्हें जगह देकर नेतर्तु ने उनको उपकृत किया है। इसलिए वो अपनी पार्टी के मंच पर आवाज नहीं उठा पाती। आपसे अनुरोध है, रिक्वेस्ट है कि नया इंडिया टीवी की इस चैनल पर एपिसोड इमेज के नीचे लाल पटी में लिखे सब्सक्राइबर बटन को जरूर दबाएं। वहाँ जो गंटी है उसे भी दबाएं। ताकि नया एपिसोड अपलोड होते ही आपको सूचना मिले।